हलो फ्रेंट्स पार्ट अमबर थ्री बेसिक नॉलेज पॉर मैंच आज हम बात पर रहेंगे फ्रेक्शन के बारे में फ्रेक्शन कित्कों कहते हैं और यह कितने प्रकार का होता है ठीक है तो देखते हैं फ्रेक्शन की डेशन any number that can be expressed in the form of P upon Q कोई भी number जिसको P upon Q की form में express किया जा सके उसको हम लोग fraction कहते हैं याद रखना है Q की value 0 नहीं होनी चाहिए यादि कि Q लिखावा इस value 0 नहीं होनी चाहिए fraction इस वर्ट होता है numerator upon denominator denominator एक्जाम्पों के दोर्फिद्यार 2 upon 3 7 upon 8 11 upon 4 2 upon 17 ठीक है तो 2 upon 17 और इस तरीके से अगर आप कोई भी number लिखते हैं तो फ्रेक्शन बन जाता है जो उपर लिखावा ट्राम होता है उसको नुमिरेटर के नाम से जानते हैं अब बात करते हैं प्रोपर फ्रेक्शन की अब फ्रेक्शन इन वीच नुमिरेटर नुमिरेटर इस लेश्ट तेन प्रोपर फ्रेक्शन उसे हम दो प्रोपर फ्रेक्शन कहें गे जिस फ्रेक्शन में नुमिरेटर लेश्य होगा इसके एक्जांपल लेते हैं इसके एक्जांपल पर नीचे एट बड़ा होना चाहिए आप बात करते हैं इंप्रोव फ्रेक्षिन की लिखते हैं आप फ्रेक्षिन a fraction in which jismen numerator numerator is greater than is greater than the denominator denominator is called improper fractions improper fraction उसे हम लोग improper fraction कहेंगे जहां पर numerator बढ़ा होगा और denominator क्या होगा बेटापका छोटा होगा इसमें भी आप लोगे एक्जाम्पल लिख लीजिएगा क्या क्या एक्जाम्पल है हमारे पास जैसे 7 अपोन में 3 18 अपोन में 7 जिर्ण ऊपर बढ़ा कर दीजिए कोई भी नंबर बढ़ा ले लिए नीचे कोई भी नंबर छोटा ले लिए ठीक है चल जाएगा आपका इस प्रकार के जो फ्रेक्षिन होते हैं उनको हम लोग इन प्रोफ्रेक्षिन कहते हैं इसको कहते हैं जो फ्रेक्षिन की फों में होते हैं और क्यों जीरो नहीं होना चाहिए इसमें एक डिफ्रेंस होता है और रेशन नंबर में यह आपको आगी बताऊंगा फ्रोफ्रेक्षिन आपका यह आप इंप्रोफ्रेक्षाइस तह्या हो फोर्व को कहाना नूमनेटर 그다음 देल्म किल जो 58 अर्विकी जो आपका नूमनेटर छोटा होता है और उप अनुद्ध का लिभिए गया और फिर्सक थ्यान बनकी